दोस्तों ये बी ओ ई पैनल है और ये पैनल का जो सीरियल नंबर है एन फिफ्टी सिक्स मॉडल है तीन सौ बीस वाला। तो ये सैमसंग का जो टिकन बोर्ड है, इसमें क्या है, ये जो पुराना वाला जो बोर्ड था वो बोर्ड में कॉम्बो बोर्ड है, जिसके अंदर tcon बोर्ड भी उसके अंदर इनबिल्ट था और पावर सप्लाई भी इनबिल्ट है। तो मैंने इसमें एक्स्ट्रा tcon लगाया है। एक्स्ट्रा tcon लगाने के बाद में इसमें मेन बोर्ड, यूनिवर्सल बोर्ड जो है वो मैंने सेट किया और एक इन्वर्टर सेट करके जो है इसमें चला के देख रहा था। तो इसमें क्या है, पुराना जो tcon बोर्ड मैंने नया लगाया ना, वो tcon बोर्ड लगाने के बावजूद भी जो है मैच नहीं कर रहा था इसके अंदर। इसके अंदर जो के L V D S cable है वो नॉन एच डी वाला L V D S cable supportable है, फुल एच डी का L V D S cable supportable नहीं है। कुछ जानकारी दे रहा हूँ तो शायद आपके काम आ जाए। अब इसमें जो दूसरी बात है, इसके जो tcon बोर्ड है वो सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग जो है ले, क्योंकि सपोर्टेबल नहीं होने के कारण जो है वर्क नहीं करता है। तो मैंने दो tcon बोर्ड लगाने के बाद में जो है ती, तीसरा tcon बोर्ड लगाया, जब जाके ये टीवी जो है सेट हुआ है। अभी देखो डिस्प्ले तो बन रहा है, मतलब ये है कि अब tcon बोर्ड जो है सपोर्टेबल tcon बोर्ड लग चुका है, जो कि पहले जहाँ से दी दूसरे शॉप से जो tcon बोर्ड लिया वो वर्क नहीं कर रहा था, फिर बाद में दूसरे शॉप से लिया तो वो tcon बोर्ड वर्क करने लग गया था। और अभी डिस्प्ले तो प्रॉपर आ रहा है, बस फिटिंग करना है इसको। ये जो पुराना बोर्ड है ये वर्ण है, इस बोर्ड में प्रॉब्लम है, रीस्टार्ट होता है जैसे हम ऑन करते हैं। तो इसको मैंने रिपेयर करने की कोशिश किया, लेकिन ये प्रोसेसर से प्रॉब्लम आ रहा है। और इसका tcon बोर्ड में जो जो इनबिल्ड है, तो इसलिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये हो रहा है कि इसके डिस्प्ले में tcon बोर्ड लगा हुआ नहीं है एक्स्ट्रा, सिर्फ कॉम्बो बोर्ड में डायरेक्ट सेट किया हुआ है tcon बोर्ड। अभी देख पा रहे हो मैंने फिलहाल इसका जो यूनिवर्सल जो बोर्ड है उसको मैंने इस जगह पे प्रॉपर फिटिंग कर दिया है और इन्वर्टर एक्स्ट्रा लगा दिया है। इसका जो बैकलाइट है वो बारह वोल्ट से जो मतलब एक्स्ट्रा इन्वर्टर लगा लगाया है। प्रैक्टिकल बोर्ड जो है बारह वोल्ट का है। ये तो वैसे आधे से ज़्यादा आपको टेक्नीशियन को पता ही है इस बात को, ये बात। फिलहाल ये देख पा रहे हो ये सेटिंग मैंने किया है और अब ये फिटिंग कर रहा हूँ। जो अब मुझे क्या इसका सर्विस मोड जो है वो सेट करना है। इसका डिस्प्ले को जो है नेगेटिव पिक्चर बन रहा है तो वो नेगेटिव पिक्चर हम सर्विस मोड के थ्रू जो है रिपेयर कर देंगे। ये देखो सर्विस मोड जो है ये इसको ये भी दिखा देता हूँ आपको। इसका रिजोल्यूशन तो है थ्री डबल वन एट वन, उसका मेनू दबा के इनपुट दबा के, सॉरी, तो मैं इनपुट दबा के जो सबसे पहले तो मैं सर्विस मोड निकालता हूँ। Menu double one four seven menu निकल सर्विस मोड निकल जाएगा, जिसके अकॉर्डिंग जो है हम डिस्प्ले को रिपेयर कर सकते हैं, मतलब जो ये नेगेटिव पिक्चर है वो उसको रिपेयर कर सकते हैं। तो वो भी दिखा देता हूँ एक बार, रिमोट से वर्क नहीं कर रहा।
एच डी एम आई ये मैंने दोबारा प्रेस किया, मेन्यू डबल वन फोर सेवन। तो जैसे मैंने दबाया, देख पा रहे हो सर्विस मोड आ चुका है। और यहाँ पे जो है ये पैनल ऊपर जो ये नीचे जो देख पा रहे हो फंक्शन वाला एक ऑटो फंक्शन दिख रहा है, उस फंक्शन में हमें आना है। अब जैसे ही फंक्शन वाले ऑप्शन में जाता है, यहाँ पे देख पा रहे हो पैनल सेटिंग है और अलग-अलग टाइप के दिख रहे हैं। तो पैनल सेटिंग के अंदर जाने के बाद में यहाँ पे एल जो कलर डेप्थ ऑप्शन है, यहाँ पे एट विथ करा हुआ है। तो ये जो है पैनल के अकॉर्डिंग एट विथ सेट किया हुआ रहता है। तो इसमें हमें कुछ नहीं करना, हमें बैक आके जो है एक बार रीसेट कर देना है और कुछ नहीं करना।